हालो दोस्तों मैं गवरान आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल कोड़न बैलूची में अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप वाकई CSIR के लिए सिरियस हैं मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि लास्ट मन्त में CSIR का तयारी कैसे करें कौन-कौन से चप्टर मॉस्ट इंपोर्टेंट है कौन-कौन से चप्टर को आपको पहले कवर करना चाहिए और जनरेल अप्टिट्यूड में आप कैसे फूल मार्क्स ला सकते हैं तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्कीप मत किजिए वीडियो को अन्ते तक देखिए और मैं आसा करता हूं कि आपको लाब जरूर मिलेगा एक चोटे से इंटर्वल के बाद मैं हूं गौरा और आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपनी चैनल कोड़न बैलोजी में हमारा लास्ट टार्गेट एक्जाम था DBT-BET 2019 आप सभी भाईयों बहनों और दोस्तों से काफी अच्छा रिस्पॉंस आया है मैं आप सभी को थैंक्यू कहना चाहता हूं अगर आपको मेरी वीडियो लेक्चर से DBT एक्जाम में लाब हुआ है ता आप कॉमेंट बॉक्स म हमें जरूर बताएं तो हाँ आज बात करते हैं CSIR के बारे में हमारा नेक्स टार्गेट है CSIR June 2019 and ICMR-GRF इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSIR के बारे में तो चले पहले हम लोग बात करते हैं CSIR, NetGRF के कोशन अनलाइसिस के बारे में इसमें तेरा मोड्यूल है पहला मोड्यूल है molecular and their interaction relevant to the biology cellular organization, fundamental process, cell communication and cell signaling, developmental biology, system physiology, system physiology of animal, inheritance biology, diversity of life form, ecological principle, evolution and behaviors, applied biology, methods in biology अब देखते हैं कि इन 13 मोड्यूल से किस से कितना questions आते हैं पाहला मोड्यूल से 8 से 9 questions आते हैं दूसरा मोड्यूल से 7 से 8 questions आते हैं fundamental process से 12 तू 13 questions आते हैं cell communication signaling से 12 तू 13 questions आते हैं 9 तू 10 questions आते हैं developmental biology से plant system biology से 10 तू 12 questions आते हैं animal physiology से 6 तू 8 questions आते हैं एनिये इकलोजिकल प्रिस्पल से नइने टो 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 आते है वाईजोंटा उपलाइड वाईजोंज के तरुटे वारे में अगर आप और टीप चानदर चाते हैं टॉपीक के बारे दिशक करेंगे, तो बात करेंगे तो इस ऐसे दीचरते cutter- कोशन्स आते हैं सी में भी अगर जेनेटिक्स की बात करेंगे तो फोर तु फाइब कोशन्स आते हैं और फोर तु एक्सपेरिमेंट वेश्ट कोशन्स जो होते हैं वो जद तर पाट C में ऐसे कोशन्स आते हैं । तो इन्स्ट्रूमेंट से गर बात करेंगे तो 4-5 questions आती हैं पार्ट B में और 5-8 questions आती हैं पार्ट C में MODAL ARGONISM से अगर बात करेंगे तो 3-4 questions आती हैं every year और other questions जो होते हैं वो 8-10 questions आते हैं जो जोटेश्टे topics होते हैं उससे questions आते हैं अब जराए एक्जाम का पाटेन को देखते हैं, अगर एक्जाम का पाटेन को देखेंगे, तो इसमें 3 सक्षन होते हैं, सक्षन A, सक्षन B, सक्षन C Section A में 20 questions होते हैं जिसमें सबको 15 solve करने होते हैं और प्रती questions 2 marks का होता है यानि कि 13 marks का question आता आपका Section A में Section B में 50 questions होते हैं जिसमें 35 आपको attend करना है Each questions 2 marks के होते हैं यानि कि 70 marks आपका Section B से Section C में 75 questions होते हैं जिसमें 25 आपको attend करना है 4 marks होते हैं each question और यह total marks होता है इसका 100 तो इससे 30 marks इससे 70 marks और इससे 100 marks यह total 200 marks का एक्जाम होता है negative marks बात करेंगे तो 25% negative होता है इसमें exam hall में जाने से पहले आपको एक बार cut-up पिछले साल का जरूर देख लाना चाहिए तो 2018 का cut-up है JRP के लिए cut-up है 52%, 46%, 40%, 34%, 25% और अगर LS की बात करेंगे LS के लिए है 49%, 42%, 36%, 30% और 25% तो आपको यह देखने से यह फायदा होगा कि आपको रिसाइड करना है कि कौन सा आपका section सबसे अच्छा है अगर मालेजे इसमें आपका यह section अच्छा है ति यहांसा आपका 20 marks secure कर सकते हैं section B में अगर 35 में से आप 20 questions भी attain करते हैं तो यहांसा आपका 40 marks secure होता है तो यह होगी आपका 60 marks अगर section C से आप 20 questions भी attain करते हैं यह आपका होता है 20 into 4 80 marks और total marks आप obtain करते हैं 140 cut up हमेशा जो होता है वो 100 to 120 के बीच में आता है अगर आप कुछ गलत भी बनाते हैं कुछ सही बनाते हैं तो at least 100 and 110 तो आपको जरूर ही मिलता है यह अपने section के हिसाब से आप तई कर सकते हैं कि कौन सा section आपका better है कौन सा section में आप ज्यादा अटेंड कर सकते हैं उससे आप त्यारी कर सकते हैं CSIR NetJRP के त्यारी के लिए मैं आपको obviously suggest करोंगा कि बुक अच्छा है लेकिन जब last moment की बात आता है तो बुक आपको guide नहीं करेगा अच्छे से लास्ट मोमेंट में आपका अपना एक study plan होना चाहिए उसको पढ़ने के लिए पिछले साल देखेंगे तो CSIR NetJRP में जून 2018 में 3550 ज्यारी क्वालिफाय हुए थे और थाथी 756 लेक्षर सीप क्वालिफाय हुआ थे इसमें DBT से एक अच्छी बात यह है कि DBT में बहुत ही limited seat होता है 200-300 लेकिन इसमें काफी ज्यादा seat है तो आपके chances भी काफी अच्छे हैं तो आईए discuss करते हैं कुछ important tips के बारे में 15 questions से आपको attend करना है तो आप अराम से चूज कर सकते हैं कि कौन सा 15 questions आप बना सकते हैं और बिल्कुल भी ऐसे questions को marks ना करें जो आपको नहीं आता हो लिगेटी मार्गिंग को avoid करें पार्ट बी में 35 questions आपको चूज करने होते हैं टोटल इसमें 50 questions होते हैं पार्ट बी के लिए यह section easy होता है क्योंकि इसमें basic concepts से आपके सवाल पूछे जाते हैं इसमें भी आप half an hour लगाए ज्यादा समय इसमें ना लगाए क्योंकि यह straight forward questions हो basis होता है आपने जो master में पढ़ा है तैयारी किया है उसी से questions बनेंगे तो 75 में से एक ए question को पूरा पढ़ने के पहले ज़रूरत नहीं है पहले आपका जो topic है आपका जो master's का degree topic है आप उससे जो questions हमें पहले उसको attend किजिए गर उसी में 25 आपका हो जाता है और confident है तो आपको चुछ करें जो आपका master का topic है master का subject है और 25 questions ही attend करने है आपको यह तो बात होगी tips की अप current analysis में आते हैं current analysis कहने का मतलब है एक estimation कर डेट का देखे था 16 April है थो हम एक दो दिन gap लेके चलेंगे बिल्कुल भी चिंता मत कीजी क्योंकि मैंने PPT 16 को बनाया था बट मैंने रिकॉर्ड किया है 17 को और आपका target जो time है वो exam date है Sunday को 16 June को इस बीच में आपको 16 April to 16 June एकुरेट 60 days मिलते हैं यानि की 2 months theoretically यह 2 months आपके पास है और इसमें आपको पढ़ने है 13 modules जो हमने पहले देख चुका है इसके बारे हम discuss कर चुके है यह J और D का क्या मतलब है यह J और D आपका आने मतलब है J इंडिकेट करने का मतलब है कि June में इस topic से ज्यादा questions पूछे आते हैं D काने का मतलब है कि December में इस topic से ज्यादे questions पूछे जाते है तो कुछ topic ऐसे हैं जो bias है और कुछ topic ऐसे हैं जो normally हर साल उससे questions पूछे जाते हैं अगर आप अभी June 2019 की तारी कर रह चाहिए अब हमारे पास theoretically 16 डे है theoretically हमारे पास 16 डे है और हमारे पास chapter 13 अगर आप बहुत दीरे दरे पढ़ते हैं यह बिल्कुल भी खतम नहीं होने वाला है तो obviously आपके पास एक study plan होना ही चाहिए तो क्या है study plan क्या आप पूरे 16 डे पढ़ेंगे क्या आप sure है कि आप 16 डे पढ़ेंगे अब यह आपके पास 16 डे है तो क्या आप sure है कि आप 60 डे पढ़ेंगे आए जरा इस पर गौर करते हैं आपके पास mobile है आपके पास friend है और कुछ special friends भी है और बहुत कुछ time तो आता जाता ही राता है इतना सब कुछ के बाद अगर आपका mood हुआ तो उस बीच म आप इन 16 डे पढ़ पाएंगे तो यह इस बात से तय होगा कि आप कितना दिन पढ़ पाएंगे तो आए एक नजर देखते हैं कि हम कितना दिन पढ़ सकते हैं तो आपका calendar में यह अप्रील है अगर हम लोग गाप लेके चलेए तो हम लोग 18 अप्रील से बात कर सकते हैं 30 तक टोटल कितने दिन आपको पास बचें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौव दस ग्यारा बारा तेरह मतलब कि अप्रील में आपके पास टोटल थर्टील डेज हैं और अगर मई की बात करें हम लोग तो मई में कितने दिन आपको पास पूरे 31 डेज हैं मई में मे पूरे 31 डेज हैं और जून में अगर बात करें तो जून में आपके पास 16 डेज हैं ओभर अलग के पास कितने दे हुए लेकिन हम लोग सिर्फ 14 मान कर चलेंगे तो 14 के बाद तो आपको ज़्यादा सतर समय इस बात में जाएगा कि आपको सेंटर पे कैसे पहुंचना है मैं होब कि आप संदे को भी पढ़ेंगे लेकिन फेस्टिबल और पार्टी को कॉंड रोग सकता है वो तो आते ही रहेंगे या तो आप मास्टर कम्पलीट कर चुके हैं या तो आप लास्ट सेमेस्टर में हैं तो फ्रेंड्स और पार्टी तो होते ही हों ओभर अलगर मान क चलें तो आप 50 डेज पढ़ सकते हैं अगर आप सीरियस हैं तो आप 50 डेज तो पढ़ी सकते हैं तो इस 50 डेज को एरेंज किजिए कि किस तरह से आपको पढ़ने से आपका गोल आपको अचीव हो जाए चले स्टेडी पनान बनाने में आपकी मदद करते हैं तो 7 step solution for CSR June 2019 तो हम आपको प्रवाइट करते हैं 7 step solution CSR June 2019 पहला आपको आपको तीन साल के questions बिलकुल अच्छे से पढ़ने चाहिए उसको समझने चाहिए कि किस तरह के questions आते हैं उसको solve दिजे ये आपको बहुत helpful होगा दूसरा है कि quick revision of topics read the content well अधर जो आपका पढ़ावा topic है उसको quick revision कर लीजिए और अगर आपका पढ़ावा नहीं है अभी आपके पास समय है आप उसको अच्छे से पढ़ लीजिए इसके बाद जो related questions होते हैं उस topics से उसको solve किजिए जो previous questions आ हैं उसको भी और जो related model questions से उसक कि आप जो solve की हैं आप जो भड़े हैं और test series में जो questions आते हैं आप कितना उसमें touch कर पाते हैं इसके बाद आपको करना आए कि practice करें theoretical और as well as the numerical questions को बहुत सारे ऐसे वाई chemistry में है जो numerical questions को आप अच्छे से प्रिपेर किजिए theoretically भी जो questions कुछे आते हैं और numerical questions यानि कि theoretical as well as the numerical questions आपको तयार करने चाहिए practice करते रहे हैं 6 में है सभी डाउट को clear किजिए जो भी ऐसा नहीं कि last day में हम पूछ रहे हैं कि कौन सा डाउट है मैंने देखा था dbt के कुछ questions में last moment पे कुछ कुछ मित्रे ने message किया और कुछ मित्रे ने mail किये थे कि हमें इसमें doubt है इसको clear कर इसके बाद जब आप यह सब कुछ कर लेते हैं तो एक exact model paper बनाईए या कहीं से test series से लाईए या join किजिए या एक exact model paper लीजिए और जैसे exam ने बैट के आप तीन घंट में complete करते हैं वैसे ही अभ्यास किजिए वैसे ही अभ्यास किजिए कि आप तीन घंटे में कितना question solve कर पाते हैं क्योंकि समय का बहुत मौत है CSR के exam में और जब आप इतना कुछ कर लेते हैं तो मैं मानता हूँ कि आप बिल्कुल भी exam के लिए तयार हैं मैं आपको बताना चाहूँगा कि दो तरह के काम होते हैं कि होते हैं smart work दूसरा होते हैं hard work smart works और hard work smart works always be better than the hard work तो आपको बताते हैं कि smart work कैसे करें 7 step solution के बाद हम आपको बताते हैं कि क्या smart work आपको करना है इस बार June 2019 के CSR के लिए यह 3 step है सबसे पहला है कि practice the questions जो हमने 7 step में पहले बात किया था इसके बाद है कि analyze your strong and weak point आप जब question practice करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपका कौन सा point जो है वो strong है और कौन सा point weak है जो point आपका strong है उसमें सिरिफ question practice किजिए जो point आपका weak है उसमें समय दीजिए उससे और ज़्यादा question practice किजिए उसको strong किजिए और फिर last में आता है आपका revise it अब आपको जब पता चल गया कि कौन सा strong है कौन सा weak है तो आप उसको अच्छे से revise किजिए और अच्छे से त्यार कर सकते हैं और एक बात हमेशा याद रखिए allow yourself to be beginner no one starts off being excellent हमेशा जब आप पढ़ाई करें जब आप रिभायच करें तो हमेशा खुद को सुरू से पढ़ने के लिए तयार किजिए तो आई आपके मदद करते हैं study plan बनाने में क्या है आपका study plan इस 15 डेस का क्या आपके पास study plan है मुझे लगता है कि at least आपको डेली 14 आवर पढ़ना चाहिए आपको at least 14 आवर जो है डेली पढ़ना चाहिए at least 12 जून तक क्योंकि 16 को आपका exam ही है रिविजन के से मैं ऐसा ध्यान रखे है कि हमेशा जो आप सिलेवस कबर करें हों हमेशा नोट से ही करें जो आपने नोट प्रिपेर किया है रिविजन उसी से करना चाहिए हमेशा अपने पास एक study plan रखें यह बहुत ही जरूरी है बहुत हारे subject अगर है आपके पास जैसे कि 13 modules से हमारा इसमें तो आप क्या कर सकते हैं कि time divide कर सकते हैं इसमें जैसे कितना घंटा आपको module 1 पढ़ना है कितना घंटा 2 पढ़ना है कितना घंटा 3 पढ़ना है और कौन सा most important है किसको पहले पढ़ना है यह सारे चीजें आप एक study plan में बना सकते हैं यह अनुमान लगाना गलत होगा कि आपक कौन सा मोड्यूल आपको पढ़ना है जो जून के लिए है उसको तो आपको प्रारिटी देनी ही चाहिए और पढ़ते पढ़ते बिल्कुल भी ऐसा ना करें कि बिल्कुल भी सुए नहीं जब भी आपको नींद आया तो आप बिल्कुल सुए और फिर से जटके पहरी सुरू करें आप यकीन माने कि रिजल्ट कभी भी एक दिन नहीं आता ये सुचना बिल्कुल गलत है कि रिजल्ट उसी दिन आता है जिस दिन रिजल्ट निकलता है रिजल्ट हर रोज सुभा चार बजे आता है जब आप उटकर पढ़ते हैं रिजल्ट हर रोज आपके revision question में आता है जब आप revise करते हैं रिजल्ट वैसे ही हर रोज आपके करीब आते जाता है जिस तरह आप syllabus खतम करते हैं यह होगा आपका study plan के बारें बात अब current analysis की बात करते हैं कि तुली 13 modules में से आपको कौन सा modules पहले पढ़ना चाहिए और कौन सा modules बात में इसका decide आप कर सकते हैं कि आपका कौन सा topic strong है और कौन सा topic weak है अगर आप मुझ से पूछेंगे तो मैं आपको कहूंगा आपको सबसे पहले आपको sales communication and sales signaling पढ़ना चाहिए क्योंकि यहां से 12 to 13 questions होते हैं इसके बाद आपको system physiology प्लांट पढ़ना चाहिए क्योंकि यह से 10 to 12 questions होते हैं और इसके बाद आपको पढ़ना चाहिए और इसके बाद आप पढ़े ecological principle और इसके बाद मैं आपको सजेस्ट करेंगा methods in biology क्योंकि यह ऐसे topics हैं जो बिल्कुल भी biased नहीं है यह unbiased topic है हर साल इससे एक निश्चित questions का number रहता है जो आता ही है इसके बाद आपको सजेस्ट करेंगे कि आप applied biology पढ़े क्योंकि यह जून के लिए बहुत ही जरूरी है इसके बाद आप evolution and behaviors पढ़े क्योंकि यह जून के लिए biased topic है 8-9 questions से रहते हैं इसके बाद आपको समय मिलता है आप developmental biology पढ़े क्योंकि 9-11 questions यहां से रहते हैं और आप पढ़े इसके बाद fundamental process 12-13 questions यहां से रहते हैं इसके बाद आप कभर करें diversity in life form क्योंकि 8-9 questions रहते हैं यहां से इसके बाद आप कभर करें system physiology of animal animal का system physiology क्योंकि यहां से 6-8 questions होते हैं और इसके बाद हम लोग तो बात करना ही बूलगे molecular and their interaction questions relevant to the biology 8-9 questions यहां रहते हैं और यह बिल्कुल unwise topic है इसको जरूर पढ़ें इसको जरूर पढ़ें बिल्कुल भी छोड़े मत मैं आपको यह इसलिए बता रहा हूं 15 days हैं और आपके पास decided chapter है तो आप decide कीजिए कि आपको कितना दिन में एक कांसे chapter खतम करना है अगर आप हमसे पूछेंगे हम आपको बताएंगे कि 4 days पर modules आप तैयारी करें यानि कि एक modules को completely prepare करने के लिए आपको तीन से पांच दिन देने चाहिए इससे ज्यादा समा आपके पास है भी नहीं हर एक अपना अपना एक portion है जो strong है और weak है इसलिए मैं एक common study plan नहीं बना पा रहा हूँ इसलिए आप अपना एक study plan बना है अगर आप कुछ में लगता है कि मेरी मदद के जरूरत है आप हमें email कर सकते हैं उस plan को मैं आपकी मदद जरूर करूंगा चले पहले part के बारे हम बात करते हैं general aptitude के बारे अगर नहीं तो कोई बात नहीं कोड़न वले जी आपके मदद जरूर करेगा तो हम बात कर रहे हैं कि 20 questions मेंटे 50 questions को आप कैसे completely solve कर पाएं मतलब कि आप 30 में से at least 25 तो जरूर अचीब कर सकें चले एक study plan बनाते हैं common study plan जिसमें general aptitude को completely cover करने की कोसिस करेंगे 30 day plans for general aptitude 30 day खने का मतलब है कि हर एक देन आपको एक topic completely revise करना है और उसमें आप one hour और one and half hour लगा सकते इंवेस्ट कर सकते हैं अगर आप कर सकते हैं तो आपके लिए best plan है पहला topic है कि time and work यहां से aptitude में questions आते है time and distance aptitude में questions आते हैं distance and direction से जब आप थोड़ा पढ़ लेंगे दो तीन topics पढ़ लेंगे इसके बाद आपको जरूरत होगी एक test series का जिसको आप जरूर अटेन करें coding decoding series formation फासंटेन और जब आप इतना सब कर लें तो आप फिर से एक test conduct करें तो आईए इसको calendar के map में इसको adjust करते हैं किस दिन कौन से topic पढ़ना चाहिए तो अगर हम अपरील की बात करेंगे तो आपको अगर 18 से हम लोग लेंगे तो 18 को आप time and work complete कर लीजिए इसके बाद आप questions केजिए फिर time distance complete कीजिए 19 को फिर questions केजिए 20 को distance and direction complete कीजिए और जब आपका ये तीनों complete हो जाए इन तीनों से common questions बनाई है और इसको complete कीजिए ताकि उससे कोई बाने वाला सवाल आपका चूटे नहीं फिर 22 को फिर से start कीजिए coding decoding series formation 24 को percentage 25 को फिर 26 को फिर 27 को जब आपको कुछ topics हो जागा फिर 27 को complete एक revision कीजिए और फिर एक test 10 कीजिए और फिर ताप आपको कोई भी questions चूटे ना इसी तरह से आप लगातार इसको continue करते रहें इसके बाद मई में देखते हैं काफी सारे topic हैं अगर इसको adjust करेंगे calendar में तो यह इस तरह से fit हो जाएगा और कहने का मतलब है कि जैसे इससे आपका 3-4 topic 5 topic complete होता है तो आप एक बार test जरूर attend करें ताकि आपको पता चले का हैं तो 18 में को आपका completely general aptitude खतम हो जाएगा और इससे कोई भी सबाल मुझे नहीं लगता कि छूटेगा यानि कि 15 questions में से मेरे ख्याल से आप 15 भी attend कर सकते हैं at least 12 तो कर ही सकते हैं और जब आपका यह complete हो जाए इसको बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि छोड़ दें हर एक week में हर एक Sunday को एक टेस्ट रखिए और जिसमें से आप इसको revise करते हैं से कि 19 को एक Sunday है वहां पर टेस्ट ले लिए फिर 26 को Sunday है विसमें टेस्ट ले लिए लिए तब इसको revision में रखना है यह तो हो गया आपकी बात अब सगा लिए कि कोड़न वेलेज़ आपके लिए क्या कर सकता ह कॉटन वलीज आपको यह बता सकता है कि इसे त्यारी कर सकते हैं, कौन सा टॉपिक आपका important है आपके लिए प्रिवेसर का question analyze कर सकते हैं और आपको select करने में मदद कर सकते हैं कि कौन सा most important topic है जिसको आप solve करें पहले और अगर आपको किसी topic में बहुत दिक्कत है तो इसको peak revision हम कर सकते हैं, explain कर सकते हैं आपको selected topic को क्योंकि आप रहतर जानते हैं कि सिर्फ 2 मेने में completely CSR के syllabus को cover नहीं किया जा सकता है चौथा हम कर सकते हैं अगर आपके पास कोई doubt है तो आप हमें mail कर सकते हैं हमें comment box में लिख सकते हैं अगर आप हमारे पुराने subscriber हैं अगर हमारे पुराने मित्र हैं तो आपको पता होगा हमें class चलाते हैं biology and biotechnology में आप no doubt और यह weekly class है जिसमें की question आप Monday to Friday questions भेज सकते हैं और हम इसका इसका solution वीडियो की दोर अप्लोड के आया था यह weekly class है तो आपका doubt के लिए हम कर सकते हैं आपके पास कोई भी अगर doubt है तो आप हमें mail कर सकते हैं आप हमें comment box में लिख सकते हैं आपकी मदद हम जरूर करेंगे विप्त हम यह कर सकते हैं आपके लिए कि हम एक टेस्स कंड़क्ट कर सकते हैं या तो वह topic wise हो सकता है या model paper के जैसा बना सकते हैं ताकि आपको मदद मिले यह समझने में कि आप actually में कितना तयारी कर चुके हैं और लास्ट में हम आपके लिए कर सकते हैं कि यह moral और motivation सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह जनकारी थी CSIR के बारे में अगर आपके पास कोई सवाल है तो भी लिख डाड़ी हमें mail किजी हमारा mail ह यह तो आप comment box में लिख सकते हैं हमें अभी जो cotton value का next target है CSIR June 2019 और ICMR जेयरव तो ICMR के बारे में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में और 18 से हम लोग regular lecture शुरू करेंगे CSIR के लिए और ICMR जेयरव के लिए अगर आप भी CSIR या ICMR का त्यारी करते हैं तो जुड़िए हमसे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए कोड़न बैलो जी आपके साथ है थैंक्यो सो मच्च फर वाचिंग मैं वीडियो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार